नमस्कार दोस्तों, welcome to own channel learn to earn by K R. So friends, today would be discussing about GMDC, Gujarat Mineral Development Corporation Limited के बारे में, बिकॉज कंपनी ने अपना क्वार्टरली रिजल्ट अनाउंस किया, प्लस कंपनी ने डिविडेंड का अनाउंसमेंट किया है। तो फ्रेंड चेक करेंगे रिजल्ट कैसा है एंड प्लस कंपनी ने कितना डिविडेंड अनाउंस किया। चार्ट में चेक करेंगे सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस कहां पर है। रिजल्ट से पहले देख सकते हैं शेयर में अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल रही है, फोर हंड्रेड थ्री के प्राइस में ट्रेड करा है वन पॉइंट सिक्स टू परसेंट गिरावट के साथ। तो चलिए मूव करते हैं टुवर्ड्स डिविडेंड, कंपनी ने कितना डिविडेंड अनाउंस किया है। तो ये देख सकते हैं डिविडेंड है नाइन रुपीज फिफ्टी फाइव पैसा पर इक्विटी शेयर, यानी एक शेयर पे आपको मिलेंगे नौ रुपये पचपन पैसा प्रति शेयर का कंपनी ने डिविडेंड अनाउंस किया है। मूव करते हैं टुवर्ड्स द रिजल्ट, कंपनी का रिजल्ट कैसा आया है। सो फ्रेंड, हम लोग कंपैरिजन जो करेंगे that would be on yearly and quarterly basis. ये आपका लास्ट ईयर का रिजल्ट है, कंपनी ने ये आज रिजल्ट अनाउंस किया है ये, एंड देन ये आपका दिसंबर लास्ट प्रीवियस क्वार्टर का रिजल्ट है। सबसे पहले अच्छी इनकम को चेक किया जाए तो फ्रेंड देखिए इनकम है अभी, इसको चेक करेंगे तो अभी आया है 82,252 का, लास्ट ईयर था 1,18,495, यानी ईयरली बेसिस में इनकम में गिरावट देखने को मिला, एक लाख वन लाख एटीन से गिर करके 82 हो गया। प्रीवियस क्वार्टर में 62,450 का था, वहां बढ़कर आ रहा है 62 से बढ़कर के 82 हो गया। तो क्वार्टरली बेसिस में जंप है, ईयरली बेसिस में गिरावट देखने को मिल रहा है। अब इस इनकम को जनरेट करने में कितना खर्च हुआ तो 56,764 का भी है, लास्ट ईयर था 57,871 एंड प्रीवियस क्वार्टर में था 46,350, यानी कि एक्सपेंस ईयरली बेसिस में घट रहा है, क्वार्टरली बेसिस में बढ़कर आ रहा है। अब इनकम और एक्सपेंस को माइनस करेंगे फ्रेंड तो आपका आ जाएगा प्रॉफिट बिफोर टैक्स, जो कि अभी आ रहा है 25,487 का, लास्ट ईयर था 60,623, यानी फ्रेंड भारी भरकम गिरावट है कंपनी के प्रॉफिट बिफोर टैक्स में। एंड प्रीवियस क्वार्टर 16 से बढ़कर के 25,487 है, यानी ईयरली बेसिस में गिरावट है, क्वार्टरली बेसिस में जंप है। अब ये टैक्स पार्ट को माइनस कीजिए तो टैक्स माइनस करने के बाद प्रॉफिट आ रहा है 20,712 का, अभी लास्ट ईयर था 44,044 से गिर करके 20 हो गया ईयरली बेसिस में, जो कि अच्छा नहीं है, नेगेटिव है। क्वार्टरली बेसिस में 11,682 से बढ़कर के 20,712 हो गया। तो फ्रेंड रिजल्ट जो रहता है मिला जुला सा मिक्स काइंड ऑफ रिजल्ट देखने को मिल रहा है। ईपीएस 6.51 का भी बताया जा रहा है, लास्ट ईयर था 13.90, यानी गिरावट है ईपीएस में ईयरली बेसिस में, क्वार्टरली बेसिस में 3.67 से बढ़कर के 6.51 हुआ, यानी मिला जुला सा मिक्स्ड काइंड ऑफ रिजल्ट यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो सब कुछ डिपेंड करेगा मार्केट के सेंटिमेंट के ऊपर, मार्केट के मूड माहौल पर सब कुछ डिपेंड करेगा। देखिए चार्ट में ऑलरेडी आवरली चार्ट में चेक करेंगे तो बेरिश माहौल बना हुआ है, यहाँ पर गिरावट ऑलरेडी देखने को मिल रहा है, यानी मार्केट को पहले से पता था कि ऐसा कुछ होने वाला है। तो इसके लिए देखिए आज के दिन में सपोर्ट बना है 400 का, ये बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, वो टूटना नहीं चाहिए। अगर वो टूटेगा तो फिर आपको सीधा 370 तक का लेवल यहाँ देखने को मिल सकता है। और ये लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है इसलिए क्योंकि यहाँ से कई बार देखिए रिटर्न हो, यहाँ पर यहीं से रिटर्न हुआ है, तो 370 आपका, आपको ध्यान देना 370 इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा। अगर वहां से बाइंग नहीं बना, अच्छा बुलिशनेस नहीं आया, खरीदारी नहीं बनी, तो फिर 340 तक का लेवल भी यहाँ देखने को मिल सकता है। इसलिए सब कुछ देख समझ करके अपना सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का लाइन को ड्रॉ करके आपको कोई ट्रेड इनिशिएट करना चाहिए। चार्ट अभी छोटे टाइम फ्रेम में अभी बेरिश चार्ट है, लॉन्ग टर्म को चेक कीजिएगा तब स्टिल इसमें बुलिशनेस है, लॉन्ग टर्म व्यू स्टिल अभी से पॉजिटिव है, क्योंकि रिजल्ट मिला जुला सा सब कुछ डिपेंड करेगा मार्केट के मूड माहौल के ऊपर डिपेंड करेगा। तो फ्रेंड ये था अपडेट अबाउट Gujarat mineral development corporation GMDC. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.